संक्षिप्त महाभारत के आश्रमेधिक पर्व में अग्नि के स्वरूप, अग्निहोत्र की विधि तथा उसके महात्म्य का वर्णन। युधिष्ठिर ने पूछा देवदेवेश्वर ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य को किस प्रकार हवन करना चाहिए? अग्नि के कितने भेद हैं? उसके पृथक पृथक स्वरूप क्या हैं? किस अग्नि का कहाँ स्थान है? अग्निहोत्री पुरुष किस अग्नि में हवन करके किस लोक को प्राप्त होता है? पूर्व काल में अग्निहोत्र का निमित्त क्या था? देवताओं के लिए किस प्रकार हवन किया जाता है और कैसे उनकी तृप्ति होती है? अग्निहोत्री को किस गति की प्राप्ति होती है? यदि तीनों अग्नियों के स्वरूप को न जानकर उनमें अविधि पूर्वक हवन किया जाए तथा उनकी उपासना में त्रुटि रह जाए तो त्रिविध अग्नि अग्निहोत्री का क्या अनिष्ट कर सकते हैं? तथा जिसने अग्नि का परित्याग कर दिया हो, वे पापात्मा किस योनि में जन्म लेता है? ये सारी बातें संक्षेप में मुझे सुनाइए, क्योंकि मैं भक्ति भाव से आपकी शरण में आया हूँ। भगवान, आप सर्वज्ञ हैं, सबसे महान हैं। अरे आपको मैं नमस्कार करता हूँ। तो भगवान जी ने कहा, राजन, इस महान पुण्यदायक और परम धर्म रूपी अमृत का वर्णन सुनो। ये धर्मपरायण अग्निहोत्री ब्राह्मणों को भव सागर से पार कर देता है। मैंने सृष्टि के प्रारंभ में ब्रह्मा रूप से संपूर्ण लोगों की सृष्टि की और लोगों की भलाई के लिए अपने मुख से सर्वप्रथम अग्नि को प्रकट किया। इस पर अग्नि तत्व मेरे द्वारा सब भूतों के आगे उत्पन्न हुआ है, इसलिए पुराणों के ज्ञाता मनीषी विद्वान उसे अग्नि कहते हैं। समस्त कार्यों में सबसे आगे प्रज्वलित आग में ही आहुति दी जाती है, इसलिए इसका नाम अग्नि है। यह भली भांति पूजित होने पर ब्राह्मणों को परम पद की प्राप्ति कराता है, इसलिए भी देवताओं में अग्नि के नाम से विख्यात हैं। यदि इसमें विधि का उल्लंघन करके हवन किया जाए तो ये एक क्षण में ही यजमान को खा जाने की शक्ति रखता है, इसलिए अग्नि को क्रव्याद कहा गया है। ये अग्नि संपूर्ण भूतों का स्वरूप और देवताओं का मुख है। अन्न पचाने के कारण इसे पचन कहते हैं। इसकी उपासना होती है, इसलिए यह उपासन कहा गया है। आहुति शब्द से सबका बोध होता है। उस सर्वस्वरूप आहुति में अग्नि का आवसथ निवास है, अतः ब्रह्मवादी पुरुषों ने उसे आवस्थ बतलाया है। जिस ब्राह्मण के यहाँ धर्म के अनुसार पंच महायज्ञों का अनुष्ठान होता है, वह चंद्रमंडल के मध्य में होकर उधर गति को प्राप्त होता है। इंद्रियों और मन बुद्धि पर संयम रखने वाले सिद्ध सप्तऋषिगण अग्नि की आराधना में तत्पर रहने के कारण ही देवताओं के स्वरूप को प्राप्त हुए हैं। दूसरे विद्वान अवसाथ्य अग्नि को ही पंचाग्नि कहते हैं, क्योंकि उसी में पंच महायज्ञों की स्थिति है। स्थालीपाक तथा गुह कर्म इस सब इसी में प्रतिष्ठित है। ग्रह कर्म का आधार होने के कारण इसे गृहपति भी कहते हैं। कुछ ब्रह्मवेताओं के मत में उपासन, आवसाथ्य, सभ्य और पचन नामक अग्नि भी यही है। ऐसा ही मेरा भी मत है। राजन, अब एकाग्रचित होकर अग्निहोत्र का प्रकार सुनो। गुण के अनुसार नाम धारण करने वाले जो त्रिविध अग्नि हैं, उसके संबंध में यहाँ कुछ बातें बताई जाती हैं। ग्रहों का आधिपत्य ही गृहपत्य माना गया है। यह गृहपत्य जिस अग्नि में प्रतिष्ठित है, वही गृहपत्य अग्नि के नाम से प्रसिद्ध है। जो अग्नि यजमान को दक्षिण मार्ग से स्वर्ग में ले जाता है, उसे ब्राह्मण लोग दक्षिण अग्नि कहते हैं। आहुति शब्द सर्व का वाचक है और हवन नाम का हव्य है। सब प्रकार के हव्य को स्वीकार करने वाला वहनी आवाहनीय अग्नि कहलाता है। जिस आवसथ्य नामक मूल अग्नि में ब्राह्मण विधि पूर्वक हवन करता है, उसी को पंचाग्नि भी कहते हैं। उन अग्नियों की सभा में स्थित रहने वाला एक और अग्नि है, जो सभ्य कहलाता है। आप सत्य नाम वाला जो प्रथम अग्नि है, वह प्रजापति का स्वरूप है। गृहपत्य अग्नि ब्रह्मा का स्वरूप है, क्योंकि ब्रह्मा जी से ही उसका प्रादुर्भाव हुआ है। और यह दक्षिण अग्नि रुद्र स्वरूप है। होम के आरंभ से लेकर अन्न तक जिसके मुख में आहुति डाली जाती है, वे आवाहनी अग्नि स्वयं मैं हूँ। सभ्य नामक जो पंच अग्नि है, वे स्वामी कार्तिकेय का स्वरूप है। पृथ्वी गृहपत्य अग्नि, अंतरिक्ष दक्षिण अग्नि और स्वर्ग आवाहनी अग्नि है। इस प्रकार के अग्नि के तीन भेद माने गए हैं। गृहपत्य अग्नि गोलाकार है, क्योंकि उसकी स्वरूपभूता पृथ्वी गोल है। अंतरिक्ष का आकार अर्धचंद्र के समान है, इसलिए दक्षिण अग्नि भी वैसा ही माना गया है। स्वर्गलोक निर्मल, निरामय और चकोना है, इसलिए आवाहनी अग्नि भी चकोना ही बताया गया है। जो गृहपत्य अग्नि में हवन करता है, वह पृथ्वी पर विजय पाता है। दक्षिण अग्नि में हवन करने वाला पुरुष अंतरिक्ष को जीत लेता है। किंतु जो मनुष्य भक्ति युक्त चित्त से प्रतिदिन आवाहनी अग्नि में हवन करता है, वह पृथ्वी, अंतरिक्ष और ऋषियों सहित सर्वलोक पर भी अधिकार प्राप्त कर लेता है। यज्ञों में सब ओर से अग्नि के मुख में हवन किया जाता है, इसलिए वह अत्यंत कांतिमान अग्नि आवाहनीय संज्ञा को प्राप्त होता है। अग्निहोत्र अथवा अन्य यज्ञों में होम के आरंभ से ही अग्नि के भीतर आहुति डाली जाती है, इसलिए भी उसे आवाहनीय कहते हैं। जो द्विज आवसाथ्य नामक मूल अग्नि में विधिवत हवन करता है, वह अपनी पत्नी के साथ सप्तऋषि लोक में जाकर आनंद भोगता है तथा वह समस्त अग्नियों का प्रिय हो जाता है। आप सत्य अग्नि में जो होम किया जाता है, उसको अग्निहोत्र कहते हैं। वह हो अर्थात दुख से यजमान का प्राण त्राण करता है, इसलिए अग्निहोत्र कहा जाता है। आत्मवेता विद्वानों ने आध्यात्मिक, अधिदेविक और अधिभौतिक ये तीन प्रकार के दुख बतलाए हैं। विधिवत होम करने पर अग्नि इन तीनों प्रकार के दुखों से यजमान का त्राण करता है, इसलिए उस कर्म को वेद में अग्निहोत्र नाम दिया गया है। विश्वविधाता ब्रह्मा जी ने ही सबसे पहले अग्निहोत्र को प्रकट किया। वेद और अग्निहोत्र सतत उत्पन्न हुए हैं, इनका दूसरा कोई करता नहीं है। वेद अध्ययन का फल अग्निहोत्र है, अर्थात वेद पढ़कर जिसने अग्निहोत्र नहीं किया उसका वह अध्ययन निष्फल है। शास्त्र ज्ञान का फल शील और सदाचार है, स्त्री का फल रति और पुत्र है, तथा धन की सफलता दान और उपभोग करने में है। तीनों वेदों के मंत्रों के संयोग से अग्निहोत्र की प्रवृत्ति होती है। ऋक, यजु और सामवेद के पवित्र मंत्रों तथा मीमांसा सूत्रों के द्वारा अग्निहोत्र कर्म का प्रतिपादन किया जाता है। वसंत ऋतु को ब्राह्मण का स्वरूप समझना चाहिए तथा वह वेद की योनि रूप है, इसलिए ब्राह्मण को वसंत ऋतु में अग्नि की स्थापना करनी चाहिए। जो वसंत ऋतु में अग्नि दान करता है उस ब्राह्मण की श्री वृद्धि होती है तथा उसका वैदिक ज्ञान भी बढ़ता है। क्षत्रियों के लिए ग्रीष्म ऋतु में अग्नि दान करना श्रेष्ठ माना गया है। जो क्षत्रिय ग्रीष्म ऋतु में अग्नि स्थापना करता है उसकी संपत्ति, प्रजा, पशु, धन, तेज, बल और यश की अभिवृद्धि होती है। शरद काल की रात्रि साक्षात वैश्य का स्वरूप है, इसलिए वैश्य को शरद ऋतु में अग्नि का आह्वान करना चाहिए। जो वैश्य शरद ऋतु में अग्नि स्थापना करता है उसकी संपत्ति, प्रजा, आयु, पशु और धन की वृद्धि होती है। सब प्रकार के रस, घी और स्निग्ध पदार्थ, सुगंधित द्रव्य, रत्न, मणि, स्वर्ण और लोहा, इन सब की उत्पत्ति अग्निहोत्र के लिए ही हुई है। अग्निहोत्र को ही जानने के लिए आयुर्वेद, धनुर्वेद, मीमांसा, विस्तृत न्यायशास्त्र और धर्मशास्त्र का निर्माण किया गया है।
छंद, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष शास्त्र और निरुक्त भी अग्निहोत्र के लिए ही रचे गए हैं। इतिहास, पुराण, गाथा, उपनिषद तथा अथर्ववेद के कर्म भी अग्निहोत्र के लिए ही हैं। तिथि, नक्षत्र, योग, मुहूर्त और करण रूप काल का ज्ञान प्राप्त करने के लिए पूर्व काल में ज्योतिष शास्त्र का निर्माण हुआ है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद के मंत्रों के छंद का ज्ञान प्राप्त करने के लिए तथा संशय और विकल्प के निराकरण पूर्वक उनका तात्विक अर्थ समझने के लिए छंद शास्त्र की रचना की गई है। वर्ण, अक्षर और पदों के अर्थ का, संधि और लिंग का तथा नाम और धातु का विवेक होने के लिए पूर्व काल में व्याकरण शास्त्र का प्रणयन हुआ है। यूप, वेदी और यज्ञ का स्वरूप जानने के लिए प्रोक्षण और चरुपकाना आदि की इतिक्रम कर्तव्यता को समझने के लिए तथा यज्ञ और देवता के संबंध का ज्ञान प्राप्त करने के लिए शिक्षा नामक वेदांग की रचना हुई है। यज्ञ के पात्रों की शुद्धि, यज्ञ संबंधी सामग्रियों के संग्रह तथा समस्त यज्ञों के वैकल्पिक विधानों का ज्ञान प्राप्त करने के लिए कल्प का निर्माण हुआ है। संपूर्ण वेदों में प्रयुक्त नाम, धातु और विकल्पों के तात्विक अर्थ का निश्चय करने के लिए ऋषियों ने निरुक्त की रचना की है। यज्ञ की वेदी बनाने तथा अन्य सामग्रियों को धारण करने के लिए ब्रह्मा जी ने पृथ्वी की सृष्टि की है। समिधा और योग बनाने के लिए वनस्पतियों की रचना की है। जो ब्राह्मण मंत्रों का विनियोग, यज्ञ पदार्थों का प्रोक्षण, चरु पकाना, दर्श और पूर्णमास के अंगभूत, अनु, याज और प्रयाज, वायु देवता का स्तमन, सामवेद के उद्गाता का कर्म, प्रति प्रस्थाता का कर्म, दक्षिणा, अभ्रिस्नान, त्रिकाल पूजन, उचित स्थान पर देवताओं को नैवेद्य अर्पण करना, देवताओं का आवाहन, विसर्जन और भविष्य तैयार करने आदि कर्मों को नहीं जानते, वे अंधकार से भरे हुए घोर नरक में पड़ते हैं। स्वर्ण और चांदी ये यज्ञ के पात्र और कलश बनाने का काम लेने के लिए पैदा हुए हैं। कुशों की उत्पत्ति हवन कुंड के चारों ओर फैलाने और राक्षसों से यज्ञ की रक्षा करने के लिए हुई है। यज्ञ तथा पूजा का कार्य करने के लिए ब्राह्मणों का प्रादुर्भाव हुआ है। सबकी रक्षा के लिए क्षत्रिय जाति की सृष्टि की गई है। कृषि, गोरक्षा और वाणिज्य आदि जीविका का साधन जुटाने के लिए वैश्यों की उत्पत्ति हुई है और तीनों वर्णों की सेवा के लिए ब्रह्मा जी ने शूद्रों को उत्पन्न किया है।
इस प्रकार संपूर्ण जगत अग्निहोत्र के लिए ही रचा गया है। जो मनुष्य अज्ञान अंधकार से आच्छादित होने के कारण इस बात को नहीं जानते, वह रौरव नरक से प्रसिद्ध भयानक नरक में पड़ते हैं और उससे छूटने पर उनका कृमि कीड़े की योनि में जन्म होता है। जो द्विज विधि पूर्वक अग्निहोत्र का सेवन करते हैं, उनके द्वारा दान, होम, यज्ञ और अध्यापन ये समस्त कर्म पूर्ण हो जाते हैं। इसी प्रकार ब्राह्मण के द्वारा जो यज्ञ करने, बगीचे लगाने और कुएँ खुदवाने आदि के कार्य होते हैं, उन सब के पुण्य को लेकर मैं सूर्य मंडल में स्थापित कर देता हूँ। मेरे द्वारा स्थापित किए हुए संसार के पुण्य और अग्निहोत्री के सुकृत को सूर्य देव धारण किया रहते हैं। अग्निहोत्री पुरुष स्वर्ग में जाकर अग्निहोत्र के पुण्य फल का भोग करते हैं और संपूर्ण भूतों के प्रलय होने तक वे देवताओं के समान रूप धारण करके वहाँ निवास करते हैं। कपट पूर्वक वीरों की हत्या करने वाले दुराचारी मनुष्य दरिद्र, अंगहीन और रोगी होकर शूद्र योनि में जन्म लेते हैं। यही गति अग्निहोत्र का त्याग करने वालों की भी होती है। इसलिए जो द्विज परदेश में न रहते हों और उधर गति को प्राप्त करना चाहते हों, उन्हें प्रतिदिन विधि पूर्वक अग्निहोत्र करना चाहिए। अग्निहोत्र को अपने आत्मा के समान समझकर कभी भी उसका अपमान या एक क्षण के लिए भी त्याग नहीं करना चाहिए। जब बाल्यकाल से ही अग्निहोत्र का सेवन करते और शूद्र के अंश से सदा दूर रहते हैं, जिन पर क्रोध और लोभ का प्रभाव नहीं पड़ता, जो प्रतिदिन प्रातःकाल स्नान करके जितेंद्रिय भाव से विधिवत अग्निहोत्र का अनुष्ठान करते हैं, अतिथि की सेवा में लगे रहते तथा शांत भाव से रहकर दोनों समय मेरा ध्यान करते हैं, वे सूर्य मंडल को भेद कर मेरे परम धाम को प्राप्त होते हैं, जहाँ से पुनः इस संसार में नहीं लौटना पड़ता। वे उदयकालीन सूर्य के समान कांतिमान विमानों पर बैठकर अपनी स्त्री सहित मेरे लोक में जाते हैं और बाल सूर्य के समान तेजस्वी होकर इच्छा अनुसार रूप धारण करते और जहाँ चाहते वहाँ विचरते रहते हैं। इतना ही नहीं, ईश्वरीय गुणों से संपन्न होकर वे वहाँ अपनी मौज के अनुसार क्रीड़ा क्रीड़ाएँ करते रहते हैं। पांडुनंदन, अग्निहोत्रियों की ऐसी ही विभूति होती है। इस संसार में कुछ मूर्ख मनुष्य श्रुति पर दोषारोपण करते हुए उनकी निंदा करते हैं तथा उसे प्रमाणभूत नहीं मानते, ऐसे लोगों की बड़ी दुर्गति होती है। परंतु जो द्विज आस्तिक्य बुद्धि से युक्त होकर वेदों और इतिहासों को प्रमाणिक मानते हैं, वे देवताओं का सायुज्य प्राप्त करते हैं।